नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आप अपनी लाइक में कुछ नया सीखना चाते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों अक्सर आपने मित्रों या रिश्टेदारों को कहते सुना होगा कि मुझे आज सपने में साब दिखा या फिर सपने में मेरा एक्सिदेन्ट हो गया था या फिर में छत से गिर गया था तो मित्रों आकरिन सपनों का क्या अर्थ होता है और ऐसे सपने हमें क्यों आते हैं आज किस वीडियो में हम आपके इसी सवाल का उत्तर देंगे नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है खुशी और आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से तहे दिल से स्वागत है तो दोस्तों अगर आप सच में भगवान श्री किष्ण के भक्त हैं तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए एवं कमेंट में एक बार लिख दीजिए जय श्री किष्णा मित्रो सपने में साप का आना आम बात है हिंदु धर्म की माने तो साप को हिंदु धर्म में पूझनिय माना गया है यह भगवान शिव के गले का हार है और भगवान विश्णू की सैया है एक तरफ जहां साप को पूझनिय माना गया है वहीं दूसरी तरफ इससे जुड़े कई मिथक भी प्रचलित है और अगर साप हमारे सामने आ जाए तो हम डर जाते हैं यहां तक कि साप को अगर हम सपने में भी देखे तो भी हम डर के उठ जाते हैं लेकिन स्वपने शास्त्र की माने तो सपने में साप को देखने के कई अर्थ होते हैं पहला अगर किसी को सपने में साप दिखाई देता है तो इसे अप शुकुन माना जाता है अगर आपको भी सपने में साप दिखाई देता है तो यह इस और इशारा करता है कि भविश्य में आपके साथ कोई परिशानी होने वाली है दूसरा यदि आपको सपने में साप डस ले तो यह इस बात का सूचक है कि जल्दी ही आपको कोई गनबिर रोग होने वाला है या फिर आपके जीवन में किसी प्रकार का संकटाने वाला है तो आप सतर्क हो जाए तीसरा सपने में साप आपको कहीं जाते हुई दिखाई दे या आपको देखकर छुप जाए तो माना जाता है कि पितर देव आपकी रक्षा कर रहे है चौथा, सापको बिल में जाते देखने का अर्थ माना जाता है कि आपको धनकी प्राप्ती होने वाली है और बिल से बाहर आने का अर्थ है कि आपको धनकी हानी होने वाली है वित्रो अब जानते हैं सपने में छट से गिरने के एहसास का क्या अर्थ होता है स्वपने शास्त्र के अनुसार यदि आपको सपने में छट से गिरने का एहसास होता है तो माना जाता है कि आप किसी परिशानी में पढ़ने वाले हैं या फिर आप किसी बात को लेकर परिशान है या किसी चीज को लेकर आप में आत्विश्वास की कमी है कभी-कभी ऐसा होता है कि आप जोड से गिरते हुए, खुद को देखते हैं, लेकिन इस दोरान तुरंती आपके नीद खुल जाती है, एसस अपना दर्शाता है कि आप सतर्क हैं और अपने आजपास के लोगों पर विश्वास नहीं करते।